नमस्कार साथियों, बीबीटी चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज बहुत खुशी की बात है कि हमारे साथ राष्ट्रीय कृषक दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय महेंद्र यादव जी एडवोकेट साथ में हैं। वकील साहब, आपका स्वागत है।
धन्यवाद आपको। मैं बीडीबी चैनल को धन्यवाद दूँगा कि उन्होंने किसानों की बात और राष्ट्रीय कृषक दल के बात आम लोगों के बीच में पहुँचाने के लिए सहयोग के लिए मैं उनको बहुत बहुत आपको धन्यवाद दूँगा। आप आगे क्वेश्चन करें, मैं जवाब दूँगा।
अध्यक्ष जी, सबसे पहले ये राष्ट्रीय कृषक दल जो है बेसिकली किसकी मदद के लिए आपने बनाया है? तमाम पार्टियाँ तो थी पहले से, तो आपकी पार्टी का मूल उद्देश्य अगर जनता तक पहुँच जाए तो बहुत अच्छी बात होगी।
मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कह देना चाहता हूँ कि राष्ट्रीय कृषक दल बनाने का मेरा मकसद केवल एक रहा है कि देश में बहुत बड़े पैमाने पर, बहुत बड़े पैमाने पर किसानों की भूमि का अधिग्रहण 2003 से लेकर के खासतौर उत्तर प्रदेश में आज अभी भी जारी है। उन्नीस सौ छप्पन राष्ट्रीय राजमार्ग और रेलवे भूमि अधिग्रहण दो उन्नीस सौ नवासी। इसके बीच में ही एक नया कानून कांग्रेस द्वारा 2013 लाया गया, जिस पर कि मौजूदा सरकार मोदी जी ने 26 मई सन 2014 को शपथ लेने के बाद पहला आक्रमण 2013 कानून पर किया कि इसकी धारा 24, इसकी धारा चौरासी, छियासी, इन तमाम ऐसे सात संशोधन लेकर के आए। लेकिन कांग्रेस की राज्यसभा में बहुमत होने के कारण तीन बार मोदी जी का अध्यादेश बढ़ाना पड़ा और तीन बार के बाद जब पास नहीं करा सके तो उन्होंने केंद्रीय कानून में दिए गए अधिकार के तहत संशोधन करके दो हज़ार चौथी अनुसूची को लागू किया, जिससे किसानों को चार गुना मुआवजा और देहात में शहर में दो गुना पुनर्वास, पुनर्विस्थापन। It means राष्ट्रीय कृषक दल का गठन करने का मकसद यही रहा कि भारत के किसानों को कानून की जानकारी नहीं थी। 2013 कानून हम लोगों ने पढ़ा और उसको जनता के बीच में ला करके खड़ा किया। आज यह पूरी तरह से 2013 कानून को लागू कराने के लिए राष्ट्रीय कृषक दल संघर्ष कर रहा है, जहाँ जहाँ आंदोलन होता है। और नॉन पॉलिटिकल रूट में किसान न्याय मोर्चा हमारा एक संगठन है, जहाँ पर वाराणसी में खास तौर से इसका कार्यक्षेत्र वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, बलिया, मिर्जापुर, सोनभद्र आदि जिलों में काम करता है किसान न्याय मोर्चा। और नए भूमि अधिग्रहण के बारे में किसानों को जानकारी देके डीएम कलेक्टर से उनकी बात मनवा करके चार गुना दिलाने का काम करता है।
माननीय प्रधानमंत्री या ये जो बीजेपी की सरकार है, अभी आए थे यहाँ बनारस में, तो कृषकों के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ इस बार किया है, तो क्या सही में कुछ कर रहे हैं कि कृषक ऐसे ही कृषकों को बरगला रहे हैं? क्योंकि आपसे ये सवाल लाजमी है, आपका दल भी कृषक के हित के लिए बनाया गया है, तो उस पर भी हम कमेंट चाहेंगे आपका।
बहुत स्पष्ट शब्दों में कह देना चाहता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी किसानों के संबंध में जो वाराणसी में उन्होंने किया, कुछ नया नहीं किया। 2000 की किस्त पर वो दो हज़ार बीस हज़ार करोड़ जो दिया, वो सम्मान निधि दिया। और जो एमएसपी की बात किया तो कानून नहीं बनाया, वो सर्कुलर से जो बढ़ाते हैं वही सर्कुलर से रेट बढ़ाए हैं। और किसानों को क्या दिए, फसल का दोगुना दाम नहीं किए, जब कहते कि बाईस में कर देंगे। और तो और माननीय प्रधानमंत्री जी 700 किसान मर गए तेरह महीने में, लेकिन पार्लियामेंट में एक मिनट का 700 किसानों को श्रद्धांजलि भी अर्पित नहीं की है। प्रधानमंत्री जी के नेचर में पता नहीं क्या है, नेचर भारत के नेचर में कि भारत के प्रधानमंत्री जी क्या चाहते हैं कि देश का नौजवान, देश का किसान और देश का जवान बर्बाद हो जाए, इसके लिए भी प्रधानमंत्री चिंतित नहीं है। चाहे वो अग्निवीर योजना हो, किसानों के लड़के जाते हैं। और किसानों के बाद तो मैं यही कहूँगा कि केवल एमएसपी को कानूनी रूप दे दें, यदि देना है तो। इसके बाद में किसानों को खाद, बिजली, पानी मुफ्त सुविधा दें, तब तो हम लोग जानें, ताकि प्रधानमंत्री जी किसानों की बात करते हैं। लेकिन किसान की बात का हमदर्दी नहीं है। आज इस प्रधानमंत्री जी से बहुत दुखद है, बहुत दुखद है कि भारत के संविधान के तहत शपथ लेते हैं और भारत संविधान के तहत नतमस्तक होते हैं, लेकिन माननीय महोदया, राष्ट्रपति महोदया, इनको जब बहु शपथ दिला रही हैं, जान रहे हैं कि 240 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इनके पास है, यदि इनके पास दो सौ बानवे का बहुमत है तो उसको सिद्ध करने के लिए बहुमत शपथ दिलाने से पहले एक सप्ताह, पंद्रह दिन, एक तारीख फिक्स कर देते, इसके अंदर इनको बहुमत सिद्ध करना चाहिए। लेकिन काश इस देश के संविधान की अवहेलना माननीय प्रधानमंत्री जो द्वारा किया जा रहा है, यह भी बड़ी सोचनीय बात है कि डेट बिना फिक्स किए ये भारत में पहली बार अल्पमत की पार्टी को बहुमत का शपथ दिला देना, और जिन जिन लोगों ने एनडीए बना करके समर्थन दिया है उनको क्या पूछ करके समर्थन, लिखित समर्थन सत्यापन हुआ नहीं, लेकिन पार्लियामेंट के सदन में उनको बहुमत सिद्ध करने के लिए डेट दे देना चाहिए था। ये संविधान में बहुत बड़ी त्रुटि हुई है। इस बात के लिए किसान चिंतित है कि देश को माननीय प्रधानमंत्री जी जब जवान और किसान नहीं रहेगा कहाँ ले जाना चाहते हैं। इसी के बात में प्रधानमंत्री जी पर अब देश की जनता का विश्वास उठते जा रहा है। विदित है कि 700 किसान मरे, संसद में एक मिनट का वो नहीं, और देश के साथ जनता, देश का जवान सीमा पर मर रहा है। अग्निवीर योजना देके चार साल के लिए देश की सीमा पर कोई मरने जाएगा, यह तो खंड खंड में बांट करके।
पौरुष की तरह, पुरु की तरह सिकंदर जब आया था, विश्व विजेता बन करके भारत के छोटे छोटे राज्यों को जीत लिया, वही रणनीति भारत को कमज़ोर, जवान और किसान जब कमज़ोर हो जाएगा, भारत देश कमज़ोर हो जाएगा। प्रधानमंत्री जी को इसकी चिंता नहीं है, न तो आरएसएस को है। माननीय राहुल जी राहुल जी ने जो जो चीज़ों को रखा, उसका जवाब न तो सदन में दिया गया और न तो सड़क पर प्रधानमंत्री जी ने दिया कि अग्निवीर पर हमारा क्या स्टैंड होगा, हमारा बेरोजगारी पर क्या स्टैंड होगा, हमारा नौकरी पर क्या स्टैंड होगा। सबसे दुखद बात ये है, बहुत हाल में छः छः साल लड़के परिश्रम करके पेपर लीक जो हो रहा है, क्या प्रधानमंत्री जी, अपने शिक्षा मंत्री जी और तमाम एजेंसियों को क्या अब तक क्या कार्रवाई हुई, देश को बताने का काम किया?
साथियों, ये थे राष्ट्रीय कृषक दल के नेशनल प्रेसिडेंट माननीय महेंद्र सिंह यादव जी। इनकी बातों को आपने सुना। हम चाहेंगे कि इनकी बातों पे आप कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल पे मेहमान हैं, पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। हम इस प्रकार का वीडियो बनाते रहते हैं। Thank you, thank you very much.